गुड मॉर्निंग फिफ्टी क्लास, आज की हमारी एक्सराइस है 2D, पेज नमबर 25 Question नमबर 1, Estimate each sum to the nearest 10, also find the actual sum A part 67 plus 59, ये हमें दो नमबर्स गीवन हैं, 67 and 59 इन दोनों नमबर्स की हमें estimate value find करनी है Estimate value कैसे find करेंगे, ये estimate value nearest 10 होनी चाहिए इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, first number आप लिखेंगे 67 ये once place है, ये 10 place है 10 place की digit आप देखेंगे, क्योंकि हमें nearest 10 में estimate value find करनी है 10 place की digit से पहले जो number होगा उसका आप 0 में change करेंगे अगर once place पे 5 या 5 से बड़े digit है तो आप क्या करेंगे, इसको 0 बना देंगे अगर ये number 5 या 5 से बड़ा है तो आप 10 place की digit में 1 add करेंगे 7, 5 से बड़ा है, इसको आपने 0 में change कर दिया, ये number 5 से बड़ा है तो आपने 10 place की digit में 1 add किया 6 में 1 add किया तो ये क्या हो जाएगा? 7, 67 की estimate value क्या है? 70, second digit एक यो 59, इसकी estimate value find करेंगे कैसे? ये 1 place है, ये 10 place है, 1 place पर जो digit है उसको आप 0 बना देंगे अब आपको ये डेखना, 1 place पर जो digit है वो 5 से बड़ी है ये छोटी है आपने देखा, ये 5 से बड़ी है, 9, अगर ये digit 5 से बड़ी है तो आप क्या करेंगे? 10 place की digit में 1 add करेंगे 5 में 1 add किया तो यहां क्या बन जाएगा 6 तो यह क्या है हमने estimate values लिखी है अब इन values को आप add करेंगे sum find करना है 70 plus 60 answer क्या है 130 estimate sum क्या है 130 अब आपको actual sum भी find करना है also find the actual sum actual sum find करने के लिए जो actual numbers है उनको आप add करेंगे 67 plus 59 7 plus 9 16 16 का आपने 6 लिखा उपर कैरी जाएगा 6 plus 1 7, 7 plus 5 12, यह आपका actual sum है और यह आपका estimate sum है B part आप try करेंगे, C part देखिए 69 plus 78 69 plus 78 इसको कैसे solve करेंगे पहले first number आप लिखेंगे 69 यह कौन सा है, once place और यह tens place है अब इसके estimate value कैसे लिखेंगे हमें estimate value लिखने, nears 10 तो यह once place है, ten place है, ten place है, ten place वली से पहले जो digit है, one place की digit को आप सीरो बना देंगे, आप यह चेक है, यह चेक है, यह चेक है, one place पे जो digit है, वो five से बड़ी है, यह चोटी है, nine five से बड़ा है, तो आप क्या करेंगे, ten place की digit में one add करेंगे, six में one add किया, तो यहां क्या आ जाएगा, seven, 69 के estimate value क्या है, 70, अब आपको second digit लिखनी है, यहांपर second digit आप लिखेंगे, इसे भी, यह one place है, यह ten place, अब आपको इसमें क्या करना है, one place में जो digit है, उसको आप zero बना देंगे, इसको आपने क्या लिख दिया है, हापे zero बना दिया, अब ten place की digit है, उसमें कैसे change करोगे, अगर one place की digit five से बड़ी है, यहांपर eight है, five से बड़ा है यह number, one place की digit अगर five से बड़ी है, तो आप क्या करेंगे, ten place वाली digit में one add करेंगे, seven में one add किया, तो यहां क्या बन जाएगा, eight, अब आपको क्या करना है, estimate value find करने के लिए, आप इन दोनों numbers को add करेंगे, 70 plus 80, क्या value आई कि zero plus zero, seven plus eight, 150, यह क्या है, 150, estimate value, estimate sum क्या है, estimate sum is equal to 150, अब आपको actual sum भी find करना है, actual sum find करने के लिए, यह जो actual numbers हमें given है, उनको आप add करेंगे, 69 plus 78, क्या value आईगी, 17, एक carry जाएगा, seven, तो यह आपका क्या आया है, actual value, तो इसके आगे आप लिखेंगे, actual value, एसे ही आपको solve करना है, number की पहले estimate value find करने है, और उन values को आप add करेंगे, अब आप यह दिए के f बाला part हम करेंगे, इसमें क्या add करना है, 57 plus 93, कैसे add करेंगे, 57 की सबसे पहले आप estimate value find करेंगे, कैसे find करना है, यह once place है, यह ten place है, one place की digit को आप zero बना देंगे, अब आपको चेक करना है, one place पे जो digit है, वो five से बड़ी है या छोटी है, यह five से बड़ा number है, अगर one place की digit five से बड़ी है, तो आप क्या करेंगे, ten place वली digit में one add करेंगे, five में हमने one add किया, six बन जाएगा, अब second digit को देखिए, second number 93, once place, ten place, अब आपको क्या करना है, one place की जो digit है, उसको आप zero बना देंगे, उसके बाद आपको ये चेक करना है, one place की digit five से बड़ी है या छोटी है, आप देखेंगे, ये क्या five से छोटा number है, तो आप क्या करेंगे, ten place की digit में कोई change नहीं करेंगे, उसमें आप one add नहीं करेंगे, nine है, ये nine ही रहेगा, क्यों, क्योंकि one place की digit five से छोटी है, अब आपको क्या करना है, इन दोनों numbers को add करना है, 60 plus 90, add करेंगे क्या आएगा, 150, तो हमारी estimate value क्या है, estimate sum is equal to 150, अब आपको actual sum find करना है, actual sum find करने के लिए आप इन numbers को as it is add करेंगे, 57 plus 93, क्या value आएगी, 7 plus 3, 10, और ये, टीकि ये value इस case में same आएगे, ये हमारी क्या है, actual value, actual sum, ऐसे ही आपको exercise को first question solve करना है, इसका e part देखिए, e part में क्या है, 75 plus 48, 75 के estimate value कैसे find करेंगे, 1 place पे जो digit है उसको आपने 0 बना दिया, 10 place के digit को आप change करेंगे कैसे, पहले आपको 1 place की digit चेक करनी है, वो 5 या 5 से बड़ी है, या छोटी है, तो यहाँ पे 5 लिखा है, अगर यहाँ पे 5 लिखा है, तो आप 10 place की digit में 1 add करेंगे, तो 7 किसमें change हो जाएगा, 8 में, 2 नमबर देखो 48, 48 में 1 place की digit को आपने 0 बना दिया, 10 place की digit में आपको क्या करना है, पहले 1 place पे देखिए, जो नमबर है 1 place पे, यह 5 से बड़ा नमबर है, तो आप क्या करेंगे, 10 place की digit में 1 add करेंगे, 4 में 1 add किया, तो वो किसमें change हो जाएगा, 5 में, 1 place को हमने 0 में change किया, 10 place की digit में 1 add करके उसको लिखा, क्योंकि यहाँ जो नमबर है, वो 5 या 5 से बड़ा है, अब आप क्या करेंगे, इन दोनों नमबर को add करेंगे, आंसर बिल भी 130, यह हमारी estimate value है, या estimate sum है, actual sum क्या होगा, इन दोनों नमबर को simply आप add करेंगे, तो हमें actual sum मिल जाएगा, अब 3 digits के नमबर देखिए, जी पार्ट, 250 प्लस 375, इसमें आप क्या करेंगे, हमें nearest 10, हमें 10 place की value तक इसको estimate करना है, तो यह 1s place, 10s place, 100th place, अब आपको क्या करना है, 10 place पे, यह हमें चेक करना है, तो 1 place का जो है, उसको आप 0 में चेंज करेंगे, यहां पहले ही 0 है, तो यह as it is 0 आ जाएगा, ठीक है, अब आपको यहां चेक करना है, यह as it is रहेगा नमबर, 10, क्योंकि इसमें हमें nearest 10 का estimate value find करना है, 10 place की जो digit है, वो आप चेक करेंगे, 10 place में कुछ change होगा, क्यों, 1 place पे 5 से छोटा नमबर है, तो 10 place की डिजिट में कोई change नहीं आएगा, 5 as it is रहेगा, और इसको तो हमें कुछ change करना ही नहीं है, 2 as it is आप लिखेंगे, 250 का estimate 250 ही रहेगा, 375 देखिए, इसमें आप क्या करेंगे, 1 place की जो digit है, उसको आपने 0 में change कर दिया, यहाँ तो पहले से 0 था, यहाँ पे हमने 5 को 0 में change कर दिया, अब आप 10 place की digit चेक करेंगे, 1 place पे 5 या 5 से बड़ा नमबर होगा, तो 10 place वली digit में आप 1 add करेंगे, यहाँ पे 5 है, तो आप क्या करेंगे, 10 place की digit में 1 add किया, 7 में 1 add किया, तो यह क्या बन जाएगा 8, 3 हमारा as it is रहेगा, इसमें कोई change नहीं करना, अब इन दोनों नमबर्स को आप add करेंगे, value क्या आएगी 630, अब आप यह देखिए, actual sum क्या आएगा, actual sum इन दोनों नमबर्स को add करके आएगा, जो हमें दिया हुए 250 प्लस 375, यह हमारा actual sum है, यह हमारा estimate sum है, इसका last part देखिए, 462, first number, यह 1 place है, 10 place है, यह 100 place है, अब आप इसमें क्या करेंगे, हमें estimate value find करने हैं नियर्स 10, estimate value find करने के लिए, 1 place की जो digit है, उसका आप 0 में change करेंगे, 10 place की digit को कैसे change करेंगे, 1 place पे क्या है 2, यह 5 से छोटा है, तो 10 place की digit में कोई change नहीं आएगा, 6, और इसको तो हमें change करना ही नहीं है, यह as it is 4 रहेगा, में 10 place वाली digit चेक करने ही है, second number देखिए, 271, 1 place की digit को आप यहाँ 0 में बदल कर लिखेंगे, अब 10 place की digit को change करना है या नहीं करना, कैसे चेक करोगे, 1 place पे जो number है वो 5 से छोटा है, यानि 10 place की जो digit है वो change नहीं होगी, और यह 100 place की digit आप ऐसे के ऐसे ही लिख देंगे, यह हमारी estimate value है, इनको आप add करेंगे, 460 प्लस 270, add करो, 6 प्लस 7, 13, 4 प्लस 5, 6, 7, actuals यह क्या है, estimate sum, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, estimate sum, actual sum क्या आएगा, actual sum इन दोनों numbers को add करके आएगा, 4, 62, 2, प्लस 271, इनको add करके जो value आएगी, वो क्या है, actual sum, question number 1, आपको copy में complete करना है, जो parts मैंने आपको करवाएं, वो आप लिखेंगे, बाकी parts आप home work में अपने आप से try करेंगे, okay,